हाय, मेरे चैनल Knit art पर आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपको साईं जी की कैप और साथ में इकट्ठे ही shawl बनाना सिखाऊंगी कि कैसे बनता है। ये मैंने बनाया हुआ है, बहुत सिंपल सा बनाया हुआ है। मेरे फ्रेंड्स जिनको अभी बहुत कम आता है क्रोशिया के डिज़ाइन बनाने, अभी अभी क्रोशिया थोड़ा बहुत चलाना सीख रहे हैं, उनके लिए है ये मेरा डिज़ाइन। तो ये मैंने थोड़ा बड़ा साइज़ बनाया है, तो जो अभी सिखाऊंगी मैं छोटा साइज़ ही सिखाऊंगी। तो इसके लिए क्या करना, हमने फोर्टी चेन लेनी है। ये मैंने थर्टी टू ले ली है, फोर्टी चेन ले लेनी है हमने। ये फोर्टी थर्टी थ्री हो गई, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, ये हो गया फोर्टी। तो हमने फोर्टी लेके तीन चेन और ले लेनी है, टू थ्री, ये थ्री हमने स्किप कर देनी है और ये चौथे वाले पे हमने जाके डबल क्रोशिया करना है। बहुत इजी डिज़ाइन सिखा रही हूँ मैं बनाना, हर कोई बना सकता है इस डिज़ाइन को। आप चाहे तो डबल क्रोशिया करते हुए ये रो फर्स्ट कंप्लीट कर लेना, चाहे तो आप यहाँ पे सिंगल क्रोशिया भी कर सकते हैं और हाफ डबल क्रोशिया भी कर सकते हैं, जैसा आपको सही लगे। मैं डबल क्रोशिया कर रही हूँ। तो हर एक में से हमने डबल क्रोशिया करते हुए ये फर्स्ट रो कंप्लीट करनी है। ये देखिए, तो ये मैं पूरी रो कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ आगे। तो ये देखिए, ये फर्स्ट रो के हम लास्ट में पहुँच गए हैं। ये आगे थोड़ा सा लास्ट में फिर से दिखा देती हूँ आपको। डबल क्रोशिया करते हुए ही हमने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। अब हमने फिर से यहाँ पे लास्ट में थ्री चेन लेके टर्न लेनी है और अब फिर से हमने हर एक उसमें से डबल क्रोशिया करते हुए सेम वैसे जैसे नीचे बनाया है वैसे ही बनाना है हमने। यहाँ पे हमने कुछ भी और डिज़ाइन नहीं डालना है, सिंपल ही बनाना है पूरा। ये यहाँ पे मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच मैंने बनाई है ये, लेकिन मैं अब थोड़ा छोटा बना रही हूँ तो ये चार लाइनें। आपको क्या करना है, आपने कि अपना जो जो भी आपने बनाना है साईं जी का, जैसे लंबाई चौड़ाई आप नाप लेना और उस हिसाब से आप नाप के अपना इसका, जैसे ये मैंने इतना चौड़ा बनाया है तो आप उसी हिसाब से अपनी साईं जी के नाप का ही बनाना है। तो आप नाप कर लेना डबल करके। ये हमारा ऐसे हम दोनों तरफ से ऐसे करके नाप, जैसे ऊंचाई हमारी इतनी है, थोड़ा कैप का भी होता है हमारा तो फिर कैप का हमारा अलग से बनेगा ऊपर को थोड़ा सा, तो ये नाप लेना है, उसके हिसाब से आपको बनाना है। तो ये मैं आपको ये चार रो बना लेती हूँ, डबल क्रोशिया करते हुए ही हमें चार रो बनानी है, तो वो बना लेती हूँ, फिर दिखा देती हूँ आपको। जैसे मैंने ये चार रो बना ली है, ये देखिए एक दो तीन चार, ये पांचवी रो पे आके हमने क्या करना है, सिंगल क्रोशिया करते हुए सेंटर में आना है इसके। इसका मतलब हमने पहले ये देख लेना है, हमें बीच में हमें यहाँ पे कैप बनानी है तो हमें ऐसे इसको फोल्ड कर लेना है और फिर जितना हमारा कैप बनेगी तो उस हिसाब से हमें मार्क लगा लेना है यहाँ पे। तो मैं मार्क लगा देती हूँ इसके ऊपर। यहाँ पे हमने दोनों तरफ से ये मार्क लगा लिया है। तो हमारे ये सिंगल क्रोशिया करते हुए हमारे ये हम यहाँ तक पहुँच गए हैं। ये यहाँ पे आके क्या करना है, हमने यहाँ से मार्क लगाया है, हमने बीच में ये दस फंदे जो है हमारे स्टिच हैं जो चेन के, ये हमने डबल क्रोशिया करते हुए बुनने हैं। ये देखिए एक हो गया, ये ये कैप का बना रहे हैं हम, सेंटर में बनाएंगे हम कैप। ये थ्री हो गया हमारा, four five six seven eight nine, ये हमारा टेन हो गया। तो हमने ये टेन फंदों पे कर लेना है, टेन फंदे हमने बना लिए। ऐसे ही हम पीछे को मुड़ जाएंगे अब। फिर हमने डबल क्रोशिया करना है यहाँ पे। यहाँ पे भी हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे जैसे हमने पीछे करा है। तो क्या करना है, अब एक चेन लेके आ, तीन चेन लेनी है। तीन चेन लेके हमने यहाँ पे फिर से डबल क्रोशिया करना है हर एक उसमें से। आपके पास साईं जी की मूर्ति है तो आप उस हिसाब से नाप लेके इंची टेप से तो आप बना सकते हो। ये कितना लंबाई चौड़ाई रखनी है वो देख सकते हैं इंची टेप से। ये हो गया दस हमारा। अब फिर से टर्न ले लेनी हमने, बस एक रो हमने और बनानी है। थ्री चेन ले लीजिए, हर एक उसमें से डबल क्रोशिया करना है। तो ये हमारी इस रो के बाद कैप बन के तैयार हो जाएगी। आप शुरुआत इससे करिए सिंपल डिज़ाइन से, फिर उसके बाद कैसे भी है सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना सकते हो अपने मन मन से, बहुत अच्छे डिज़ाइन बना सकते हो आप। ये हमारी कैप बन गई है। कैप अब हमने क्या करना है, इसको जोड़ना है। जैसे ये हमने फोल्ड कर लिया उल्टी तरफ से, आप सुई से भी सिल सकते हो, क्रोशिया से भी, आप कैसे भी आप सिल लो। ये मैं क्रोशिया से सिखा रही हूँ। एक चेन हम यहाँ से लेंगे, एक यहाँ से, और ये ऐसे करके हम बंद कर देंगे। ये देखिए यहाँ से हम बंद कर देंगे।
ये यहाँ से हम ऐसे बंद कर देंगे। ये हमारी कैप बनके तैयार हो गई है। अब क्या करना है, ये देखिए, अब हमने दूसरा रंग लगाना है। दूसरा रंग लगा के ये मैं फ़िरोज़ी रंग लगा रही हूँ इस पर। हमने क्या करना है, यहाँ पे कोई भी डिज़ाइन बना लो। ये मैं पफ स्टिच से थोड़ा सा बना, मैंने बनाया हुआ है पीछे से, ये देखिए। तो यही बता रही हूँ कि कैसे बनाना है पफ स्टिच से आपको। आपको और कोई डिज़ाइन पसंद है तो आप वो बना सकते हो। मैं ये सिंपल सा ही सिखा रही हूँ बनाना। ये हमने तीन बार ले लेना है ऐसे। अब क्या करना है, एक छोड़ के हमने इसके ऊपर ऐसे निकाल के क्रोशिया पूरे धागे ऐसे इकट्ठे निकाल देने। ये तो हमारा जी पफ स्टिच बना। ऊन अगर आ, आपकी पतली है तो आप एक और भी ले सकते हो, जैसे मैंने तीन लिए हैं यहाँ पे। तो अगर मोटी है तो दो से भी बन जाता है अच्छा। तो अब दो चेन लेनी है हमने पफ स्टिच बनाने के लिए। अब फिर से हमने ये धागा ऐसे लपेटना है। यहीं पे हमने यहाँ से ये करा था, यहाँ से ये तीन बार निकाल लिया। उसके बाद हमने एक छोड़ के, एक चेन छोड़ के यहाँ पे ऐसे क्रोशिया डाल के इकट्ठे ही से सारे धागे ऐसे निकाल देने हैं। अब क्या करना है, अब यहाँ पे हम इस तरफ को मुड़ेंगे। तो यहाँ पे आगे तो मैंने ये आपको पफ स्टिच बना के बताया है, ऐसे बनेगा। तो आपने ये नीचे आप बैक साइड में सिंपल बना सकते हो। मैं सिंपल जैसे सिंगल क्रोशिया होता है वो सिखा रही हूँ बनाना, पीछे हम वही करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे हमने थ्री चेन ले ली है और हर एक उसमें से हमने सिंगल क्रोशिया करना, तो हमें सिंपल एक बार ही इसको वो करना है, दो बार निकालेंगे यहाँ पे। अब अगले वाले में फिर से हमने दो बार सिंगल क्रोशिया कर देना है। ये देखिए दो बार यहाँ हो गया, दो बार यहाँ कर दिया और यहाँ पे फिर से हमने ये देखिए ऐसे ही हम बैक साइड में पूरे पे करते हुए यहाँ तक आ जाएँगे। आगे की तरफ हम ये पफ स्टिच वाला डिज़ाइन बना रहे हैं और पीछे हम खाली सिंगल क्रोशिया करके ये पूरा राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं ये पूरा बना के नहीं दिखा रही हूँ आपको, वैसे दिखा रही हूँ कि जैसे मैंने इसके ऊपर बनाया है, आगे को मैंने पफ स्टिच बनाया हुआ है और ये बैक साइड में सिंगल क्रोशिया एक एक उसमें से चेन में से दो दो बार हमने सिंगल क्रोशिया करते हुए ये बनाया है। तो आप यहाँ पे बटन भी लगा सकते हो, तो और यहाँ पे अगर चाहो तो पॉम पॉम बना सकते हो। तो मैं सिंपल ही बनाया है, तो आप भी बनाइए अपने साईं जी के लिए। सर्दियाँ हैं, कैप और shawl. तो आपको अगर मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा वीडियो, मेरा सिखाने का तरीका अगर आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.